So hello friends, welcome to Kingdom of Fitness. आज मैं आपको वो 5 पॉइंट बताने वाला हूँ जिसकी वजह से आपको केबल क्रॉसओवर या functional trainer में परेशानी होती है और उसका सलूशन क्या है। तो कृपया आप वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि आपको भी अगर ये प्रॉब्लम आ रही है अपने जिम में तो उसका सलूशन आपको मिल सके। तो अगर आप जिम चलाते हैं या जिम में एक्सरसाइज करते हैं या आपको फ्यूचर में जिम लगाना है, उसको चलाना है, तो किन बातों का आपको ध्यान रखना है स्पेशली functional trainer या केबल क्रॉसओवर में। तो ये जो मशीन आप सामने देख रहे हैं इसका नाम है functional trainer. अगर ये बड़े साइज़ का होता है तो उसको केबल क्रॉसओवर बोलते हैं। ये कॉम्पैक्ट साइज़ आजकल ट्रेंडी है, सबसे ज़्यादा चलता है। ये functional trainer है। तो पहला पॉइंट जो मैं आपको बताने वाला हूँ वह है डबल पुली मूवमेंट। ये आपको इस मशीन में डबल पुली देखने को मिलती है। ये इसमें प्रॉब्लम ये होती है कि ये जो आप ऊपर के ये होल देख रहे हो, ये आप थोड़ा ध्यान से देखोगे आपको होल दिखेगा। इस साइड भी आपको ये होल दिखेगा। ये होल देखो, ये बड़ा होना चाहिए क्योंकि क्या होती है जब इसमें ये मूवमेंट होती है तो आपका वायर इस होल में टकराने लगता है, फिर वायर की लाइफ कम हो जाती है, इसका पीवीसी चला जाता है और उसके बाद वायर बार बार टूटती है। तो इसका ख्याल रखना आपको कि इसका होल थोड़ा बड़ा हो साइज़ में और ये जो केबल आ रही है ये इसका सेंटर में आए तो आपको ये प्रॉब्लम नहीं होगी। सेकंड जो पॉइंट मैं आपको बताने वाला हूँ वो है बैलेंस। देखिए इस पाइप का जिस पे ये डबल पुली मूव होती है और ये पाइप जो इसका फ्रेम का पाइप है, इसके बीच में ये गैप ज़्यादा हो। अगर ये गैप कम होगा और जब कोई बंदा चिनअप करेगा तो मशीन आगे की तरफ लुढ़कने के चांस ज़्यादा हो जाते हैं। ये देखिए इसका जो बेस है वो आगे निकला हुआ है इसके फ्रेम से ज़्यादा ही, तो ये इसको सपोर्ट देता है प्रॉपर, ताकि अगर हेवी वेट का बंदा भी चिनअप कर रहा हो तो मशीन आगे की तरफ नहीं झुकती, गिरती नहीं और कोई डर नहीं रहता, सेफ्टी बनी रहती है। तो ये सेकंड पॉइंट है जो कि ज़रूरी पॉइंट है। थर्ड पॉइंट है इसका पिन। पिन का आपको ये चेक करना है कि ये जो पिन है ये आपको चेक करना है मशीन लेते वक्त कि ये सारे होल्स में इजीली जा रही हो। और इसमें एक और प्रॉब्लम आती है कि ये जो आप पुल्ली देख रहे हैं अंदर की, ये मुड़ जाती है, घूम जाती है। इसकी वजह से जो इसमें डबल केबल जा रही है ये उलझ जाता है। इस साइड भी यही है सिस्टम। तो ये देखना है, ये इसका सॉल्यूशन ये है कि ये अच्छी तरह से टाइट होना चाहिए और आप इसकी थ्रेडिंग देख लें कि वो फ्री ना हो कभी भी। तो ये हेवी होना चाहिए, उसके बाद ये फ्री नहीं होगा और इस प्रॉब्लम से आप बच सकते हैं।
सो फोर्थ जो पॉइंट है वो है हाइट की। कई लोग हाइट बहुत ज़्यादा कम बना देते हैं इसकी, तो आपको पैर फोल्ड करके चिनअप करना पड़ता है। अगर आपके जिम में 6 फुट के ऊपर के या 6 फुट का यूज़र आए तो आपको पैर जो है होल्ड करना पड़ता है ज़्यादा चिनअप करने के लिए, और थोड़ा भी स्ट्रेट करता है तो ज़मीन के पास टच हो जाता है। तो इसकी हाइट प्रॉपर हो, अगर 5.5 का ही बंदा हो तो थोड़ा सा उछल के ईजिली उसको पकड़ ले। ज़्यादा ही बना दोगे आप हाइट तो उसमें भी प्रॉब्लम है, और ज़्यादा ही कम हो जाए तो उसमें दिक्कत है। फिर एक हाइट का एक और कंसर्न है, अगर हाइट बहुत कम हो तो ये पाइप आपको छोटी लगानी पड़ेगी और ये फिर होल्स ऑब्वियसली कम हो जाएंगे। तो जब आप ट्राइसेप करोगे बिहाइंड the neck होके ट्राइसेप करोगे तो उसमें दिक्कत होगी। जब ही आप वायर को पीछे ले जाओगे, छोड़ोगे, तो प्लेट पे प्लेट टच हो जाएगी, प्रॉपर एक्सरसाइज आप परफॉर्म नहीं कर सकते। तो इसलिए हाइट बहुत ज़रूरी है, हाइट का आपको ख्याल रखना है। इसका सोल्यूशन यही है कि हाइट आप प्रॉपर रखो, कम से कम 85 इंचेस होनी चाहिए इस फ्रेम की हाइट। मैं बात करूं तो 7 फुट, मोर देन 7 फुट होनी चाहिए फ्रेम की हाइट। Then आपको जो लास्ट और फिफ्थ पॉइंट है वो है इस पिन की। पिन की है कि आपको एक ख़ास ख्याल रखना है कि जब आप इस पिन को अपने लास्ट प्लेट में लगाते हो तो कई बार कवर्ड मशीन में प्रॉब्लम ये आती है कि ये कवर थोड़ा ऊपर तक होता है, फिर ये लास्ट पिन लग नहीं पाता वेट में। अगर 100 kg है, वो 120 kg है, 80 kg है, तो इसका ख़ास ख्याल रखना है आपको, ये देखना है कि ये नीचे तक कटा हुआ हो ये कवर, ताकि लास्ट पिन में भी दिक्कत ना हो। जब भी आप जिम उठाओ, इस मशीन को चेक करो तो उसको देखना है आपको कि नीचे तक कटा हुआ हो। अगर नीचे तक कटा हुआ नहीं है और पिन फंस रही तो उसका सोल्यूशन ये है बगैर काटे भी कि यहाँ पे जो पिलर लगे होते हैं उसको डबल कर लो, तो इस वेट का हाइट अपने आप ऊपर हो जाएगा और पिन ईजिली लास्ट वेट में चली जाएगी। तो इस 5 पॉइंट का ख्याल रखना है आपको, और फिर आपको मशीन परफेक्ट मिलेगी, ना ही कोई मूवमेंट में गड़बड़ होगी और ना ही इस परेशानी को आपको फेस करना पड़ेगा। ये मैं आपको एक ओवरलुक दे रहा हूँ इसका कि ये दिखने में आपको कैसी है मशीन, और कॉम्पैक्ट साइज़ भी आप कस्टमाइज़ करा सकते हो। ये मैं जो चीज़ें बता रहा हूँ अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। मेरे पास जो मशीन बनती है उसमें पहले गड़बड़ होती थी, ये क्लाइंट मुझे फीडबैक देते हैं कि सर ये ये दिक्कतें आ रही हैं, उसको सॉल्व करना है, फिर उसको सॉल्व कराना होता है और आगे ये ख़ास ख्याल रखना पड़ता है कि वो गलती दोहराई ना जाए। तो आज का वीडियो मैं यही समाप्त करता हूँ, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप इसको लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। ऐसे कंटेंट आपको मिलते रहेंगे इस चैनल पे। Thank you so much.